हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है RASOI VIBHA KI। फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। बची हुई रोटियों से आज हम आपके साथ पिज़्ज़ा की रेसिपी शेयर करेंगे, बिल्कुल नए तरीके से, जिसे आप बिना कोई ताम झाम के बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं और खाने में बहुत स्वादिष्ट है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं। अब इस बॉल में डालेंगे एक मीडियम साइज बॉईल किया हुआ आलू, और आलू को हमने बिल्कुल बारीक महीन मैश करके ले लिया है। साथ ही इसमें ऐड करेंगे कुछ सब्जियां। तो यहाँ पे लिया है टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च, सबको हमने बारीक महीन काट कर ले लिया है। अब यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, साथ ही ऐड करेंगे आधा चम्मच ऑरिगेनो। अब इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। अब सारी चीज़ों को इसमें अच्छे से मिला लेना है। और यहाँ पे सब्जियाँ हमने एक मीडियम साइज लिया है, तो इतना सब्जियाँ दो पिज़्ज़ा बनाने के लिए काफ़ी है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है तो इसे हम साइड में रखेंगे। फ्रेंड्स, इस पिज़्ज़ा को आप बहुत ही कम समय में और झटपट बनाकर खा सकते हैं और ये बहुत ही लाजवाब पिज़्ज़ा है। इसे आप एक बार बनाकर खा लेंगे तो गारंटी है कि हफ्ते में दो बार ये पिज़्ज़ा तो ज़रूर बनाकर खाएंगे। तो यहाँ पे हमने ले लिया है एक रोटी, और रोटी को हमने थोड़े से मोटे साइज में बनाकर तैयार कर लिया है। तो ये बासी रोटी नहीं है, इस रोटी को हमने दो घंटे पहले बनाकर रख लिया था। यहाँ पे इस पिज़्ज़ा को बनाने के लिए आप रात का भी रोटी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमने आधे पार्ट में रोटी को इस तरीके से काट कर तैयार कर लिया है और आधे पार्ट में इस तरीके से चिकना रखना है। ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से नाप कर रोटी को आधे पार्ट में काट कर तैयार कर लेना है। अब चलिए इस पे हम लगाएंगे पिज़्ज़ा सॉस। बिल्कुल चारों तरफ अच्छे से लगा देना है इसके ऊपर। और रोटियों को हमने थोड़े से मोटे साइज में पकाकर तैयार कर लिया है। यहाँ पे पिज़्ज़ा बनाने के लिए रोटियों को थोड़ा सा मोटा रखना है। चलिए यहाँ पे हमने रोटी में पिज़्ज़ा सॉस लगाकर तैयार कर लिया है। तो अब इसमें हम तैयार किया हुआ स्टफिंग लगाएंगे। यहाँ पे स्टफिंग आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो यहाँ पे रोटी में स्टफिंग आधे पार्ट में ही लगाना है, जिस पार्ट को हमने नहीं कट किया है। अब चारों तरफ अच्छे से इसमें फैला देना है। फ्रेंड्स, इस नाश्ते को आप अपने बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। रोटियां आप रात में ही बनाकर रख लें या पहले भी बनाकर रख लें, नाश्ता बनाने में आसानी होगी। अब इसमें हम ऐड करेंगे क्यूब वाला चीज़। इसके जगह पे आप मोज़रेला चीज़ भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आप इस नाश्ते को हफ्ते में दो या तीन बार बना रहे हैं तो चीज़ का कम इस्तेमाल करें। तो इसमें हम दो क्यूब चीज़ का इस्तेमाल करेंगे। आप यहाँ पे चीज़ कम या ज़्यादा अपने पसंद से कर सकते हैं। और चीज़ को आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर डाल सकते हैं।
अब इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच अरिगोनो, साथ ही ऐड करेंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। तो चलिए इन सारी चीज़ों को अच्छे से पैक कर लेते हैं इस तरीके से। बिल्कुल अच्छे से दबाकर पैक कर लेना है। थोड़ा सा हल्के हाथों से दबा देना है इस तरीके से। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे तवा थोड़ा सा गर्म है तो तवे को हम बटर से ग्रीस कर देंगे। अब यहाँ पे जिस तरफ हमने रोटी को कट किया है, ये देखिए, इस तरफ वाले पार्ट को नीचे रखना है, बिल्कुल इस तरीके से। तो चलिए अब इसे हम कवर कर देते हैं और दो से तीन मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे पका लेना है। तो यहाँ पे तीन मिनट हो चुका है तो हम देख लेते हैं और इसे हम पलट लेंगे। तो यहाँ पे ये बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी होने तक नीचे से सेक गया है। तो इसे बटर से ग्रीस कर लेना है। फिर से दो से तीन मिनट के लिए कवर करके पका लेना है और गैस को बराबर लो फ्लेम पे ही रखें। तो चलिए यहाँ पे बहुत ही शानदार पिज़्ज़ा बनके तैयार है। तो गैस को बंद कर देंगे। ये देखिए, बिना कोई झंझट वाला पिज़्ज़ा बनके तैयार है। तो है ना बनाना आसान। जब भी पिज़्ज़ा खाने का मन करे तो झटपट ये वाला पिज़्ज़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए आप इसे बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। इस वीडियो को फेसबुक पेज से देख रहे हैं तो मेरे पेज को भी फॉलो जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.